गुलजार हुसैन पारा चनार के एक निजी बैंक में काम करके वापस आ रहे हैं। वो आठ साल के थे जब बारूदी सुरंग के एक धमाके में दोनों टांगों और एक हाथ से महरूम हो गए थे, मगर वो उन लोगों में से हैं जो जिंदगी को आगे बढ़ाने पर यकीन रखते हैं।
که دا کار نه وای شوی وشه دي باندې سوچ کول نه دي پکار. کله
काश ऐसा ना होता, ऐसा सोचना ही नहीं चाहिए।
ته که دي ته مو کړی وای یاره
बस हो गया तो हो गया। अगर मैं ये सोचता कि मेरे पाँव नहीं हैं इसलिए ना मैं चल सकता हूँ और ना ही स्कूल जा सकता हूँ और ना ही मैं कॉलेज जा सकता और ना ही नौकरी कर सकता हूँ, तो फिर ज़िंदगी रुक जानी थी।
مزل نه شم باندې نه شم کښېناستی، زه کالج نه شم کولی، زه دې ته ځي نه شم کولی. بیا
पाँव और हाथ ना रहें तो मुस्तकबिल के बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है।
زندګي به اوس
ज़िंदगी इनके बग़ैर कैसे गुजारनी है, घर में कैसे रहना है, कुर्सी पर कैसे बैठना है, बाथरूम कैसे जाना है, बेड पर कैसे लेटना है, बस यही सीखना पड़ता है।
زندګي وکړي څنګه څنګه خېژي څنګه نوځي کټ ته بیډ ته به څنګه خېژي، بیډ نه به څنګه کوزېږي، بس بیا به هغه شی زندګي زده کوي. دوه میاشتې کېږي چې زه بانک ته لاړ یم.
गुलजार हुसैन ने अपनी तालीम मुकम्मल की और उन्हें मुलाजिमत मिल गई।
یہ ہے فجر، ظهر۔
वो कहते हैं कि तालीम से हर माजूरी को मात दी जा सकती है। गुलजार हुसैन के घर से चंद किलोमीटर के फासले पर पचपन साल दौलत खान रहते हैं। वो भी उन्हीं की तरह बारूदी सुरंग के एक धमाके के सबब माजूरी का शिकार हुए। वो पारा चनार बाजार में रोजगार की तलाश में हैं।
जंग का आगाज़ था और हमें पता नहीं था कि हमारे पहाड़ों में बम और बारूदी सुरंगें नस्ब हैं। बस एक दिन धमाका हुआ और मेरा पाँव उड़ गया।
Pakistan institute of orthotic sciences के एक रिपोर्ट के मुताबिक इस इदारे ने गुज़िश्ता एक अशरे में एक लाख अफराद को मसनूई आज़ा फराहम किए हैं। सत्तर फीसद मुतासिर अफराद बारूदी सुरंगों और बम धमाकों में माजूर हुए हैं। इनमें ज्यादातर का ताल्लुक कबायली अजला से है।
इकबाल हुसैन और मजहर हुसैन भी ऐसे ही मुतासरीन में शामिल हैं। इन दोनों ने ताहम अपने जैसे लोगों के मसाइल हल या कम अज़ कम इनमें कमी लाने की ठानी और माजूर अफराद के लिए एक तंजीम की बुनियाद डाली। एजेंसी हेडक्वार्टर अस्पताल के करीब इस पार्क में इनकी अहम मीटिंग हो रही है।
مو ته یو هسپتال شوی دی چې هغه کې تقریبا 2016 کې مشینری خو یې راغلي دی خو سټاف یې بالکل نشته.
सन 2016 में हेडक्वार्टर अस्पताल को हमारे लिए मशीनरी भिजवाई गई है, लेकिन स्टाफ नहीं है।
مو بیا دې پسې پېښور ته لوړو وای مو کار ونه شو، سټاف یې را نه کړو.
हम पेशावर भी गए, लेकिन अभी तक कोई अमला नहीं है। महकमा तालीम में हम माजूरों का कोटा पहले दो फ़ीसद था, जो कि अब पाँच फ़ीसद कर दिया गया है।
یو دین علاوه ایجوکیشن سایډ باندې مو د مخکې 2% وه، اوس دی چې 5% دی.
इसी तरह दीगर डिपार्टमेंट में भी हमारे कोटे को अमली कर देना चाहिए।
همداسې هر یو ډپارټمنټ کې کوټه مو ته ملاو شي ډیسیبل کسانو دپاره.
कबायली इलाकों में बारूदी सुरंगें रूस ने अफगान मुजाहिदीन, दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपने मुखालिफीन के लिए बिछाई थी, लेकिन इनका ज्यादातर निशाना आम शहरी ही बने हैं। अगर फौरी तौर पर इन्हें साफ ना किया गया तो मालूम नहीं मजीद कितने अरसे तक ऐसे धमाके बेगुनाह शहरियों को इनके आज़ा से महरूम करते रहेंगे। रिपोर्टर मोहम्मद अली के साथ मुदस्सर शाह, DW Urdu, पारा चिनार।